नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त इंजिनिर प्रभात कुमार सिंग अपने यूट्यूब चानल नीरला कंस्ट्रक्षन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं समझाने का तो चलिए दोस्तो इस घर के हर एक पार्ट पे हम लोग नज़र डालते हैं तो सबसे पहले हम लोग इस घर के उपर वाला पार्ट की तरफ चलते हैं तो वहाँ आपको 15 इंची 14 एक पटी देखने को मिल रहा है जिसके उपर देखेंगे तो दो गोलुमा टाइप का डिजाइन बनाया गया है और उसके उपर देखेंगे तो पटी का डिजाइन लगाया गया है लगवक तीन इंची 14 जिसके संक्या 4 है फिर उसके नीचे आते हैं तो आपको उल्टा भी सेप का डिजाइन देखने को मिलता है और उसके नीचे में आपको आर्क सेप डिजाइन बनाया गया है और उसके दोनों तरफ से एक एक स्टेप डिजाइन बनाया गया है तो चार इंची चौरा दोस्तो प्लास्टर का पट्टी बनाया हुआ है चली अब दाहिने की तरह बढ़ते हैं तो यहाँ पे आपको चार सर्कुलर सेप का कॉलम देखने को मिलता है और कॉलम जहां इंडी हो रहा है वहाँ पे देखिए तो साथ आपको अच्छे से समझ में आएगा हाला कि इस घर का अभी कलर का जो काम है वह कंप्लीट नहीं हुआ है अभी पुट्टी बगर का काम चल रहा है जैसे ही कंप्लीट होगा इस घर का कलर का काम तो मैं आपके लिए भी एक और इस्पेसिल वीडियो बना दूंगा तो दोस्तों मुझे कमेंट बक्स में आप ज़रूर बताइए कि आपको मेरा जो परियास आप लोग के लिए वह कैसा लग रहा है आपको मेरा परियास अच्छा लग रहा होगा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर देजेगा और अभी त Diamond li को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज मेरे चानल गळा सब्सक्राइब कर लेजिए कि मैं आप ही लोग के लिए तो वीडियो बनाता हूं तो देख लिए जो दोस्तों कुछ इस टाइब का डिजाइन है और उसके नीचे देखेंगे तो आपको MS का ग्रिल या फिर रेलिंग बोल लिजे रेलिंग देखने को मिलता है और उसके नीचे देखेंगे तो आपको फिर बीड डिजाइन देखने को मिलता है नीचे वाला जो पार्ट इस घर का वो पहले से ही कलर हुआ है आप देख लिजे उस इस टैप से यहाँ पर डिजाइन बनाया गया है तो दोस्तों उमीद है आपको यह डिजाइन पसंद आया होगा अगर डिजाइन पसंद आया है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दिजे और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे क्योंकि दोस्तों में आप ही लोग के लिए तो इस चैनल पर वीडियो बनाता हूँ तो फिर में लेंगे एक अलग वीडियो में एक अलग डियान के साथ तब तक ले मुझे देज़े इजाज़त नमस्कार